dunki movie का फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखकर अभी जस्ट मैं घर लौटा हूं और इस मूवी का एक क्विक रिव्यू मैं आपको देना चाहता हूं ताकि आपको आइडिया हो कि ये फिल्म आपको देखने जाना चाहिए या नहीं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो इस फिल्म का एक प्लस पॉइंट है, वो है राजकुमार हिरानी, जिनकी आज तक कोई भी फिल्म फ्लॉप नहीं हुई है, बल्कि 100% सक्सेसफुल रेट है। वही थ्री इडियट्स, मुन्ना भाई एमबीबीएस, लगे रहो मुन्ना भाई, या फिर संजू जैसी मूवी के बारे में बात करें तो जहां पे फिल्म की कहानी हमें सीट से उठने नहीं देती, जहां पे एक तरफ डायरेक्टर्स जो है वो अपनी फिल्मों के साथ अलग अलग एक्सपेरिमेंट करते हैं, जहां पे एक्शंस लाते हैं, इमोशंस लाते हैं, कॉमेडी लाते हैं, मतलब ये तीनों जॉनर में वो अलग अलग फिल्में बनाते हैं। लेकिन राजकुमार हिरानी की फिल्म में जो वो आपको एक्शन कम, कॉमेडी और इमोशंस ज्यादा दिखेंगे, जो फिल्म की कहानी के साथ आपका माइंड भी जो है वो कनेक्ट हो जाता है। तो अब यहाँ पे dunki फिल्म कैसी है, तो देखिए शाहरुख खान की 2023 में आई फिल्म पठान और जवान ने तहलका मचा दिया, यानी कि 2023 की शुरुआत जो है वो एक एक्शन पैड मूवी से शुरू हुई, जहां पे पठान में भी एक्शन था, जवान में भी एक्शन था, और अभी हाल ही में आई एनिमल मूवी, उसके बारे में अभी क्या बात करें।
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
तो पब्लिक को जो वो 2023 में सिर्फ एक्शन मूवी देखने का ज्यादा इंटरेस्ट है। अब ऐसे में राजकुमार हिरानी एक टिपिकल कॉमेडी और दमदार स्टोरी लेकर आए। अब पब्लिक जो वो कितना स्टोरी की ओर खींची चली जाएगी ये तो हमें आगे पता चलेगा। अब देखिए आज जो है वो dunki रिलीज हुई है, कल जो है वो सालार रिलीज होगी, जो कि फुल ऑन एक्शन से भरी हुई फिल्म है। अब पब्लिक जो वो दोनों में से किस फिल्म को चुनती है, या तो फिर एक बेस्ट कहानी या फिर एक बेस्ट एक्शन, ये तो हमें कल ही पता चलेगा जब दोनों फिल्मों का फर्स्ट डे कलेक्शन आएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं dunki फिल्म के बारे में। तो देखिए फिल्म में जो वो पांच दोस्त दिखाए गए जिन्हें किसी भी हालत में london यानी कि फॉरेन जाना होता है। अब यहाँ पे जो उनका जुनून जो दिखाया गया है वो हमें हजम होता है, यानी कि कुछ लोगों का होता है ना कि भाई मुझे london जाना है, london जाना है, london जाना है, लेकिन उसके पीछे का रीजन जो होता है वो बहुत ही बकवास होता है। लेकिन यहाँ पे जो कुछ रीजन दिखाया गया है, जो उनका जॉनर दिखाया गया है, जो उसके पीछे की कहानी दिखाई गई है, वो हमें फिल्म में हजम होती है। पंजाब के एक छोटे से गांव में ये पांचों दोस्त रहते हैं। इन लोगों का बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से है कि अगर इनको london जाना है तो कुछ टेस्ट पास करने हैं, लेकिन उसमें वो पास भी नहीं कर पाते, फेल हो जाते हैं। अब ऐसे में वो इंग्लिश स्पीकिंग की क्लास लगा लेते हैं, जहां पे गुलाटी सर यानी कि बोमन ईरानी जो वो इन्हें इंग्लिश सिखाता है। तो यही वो पार्ट है दोस्तों जहां पे हमें ज्यादा हंसी आती है। अगर फिल्म को दो हिस्सों में बांटा जाए तो फर्स्ट हाफ जो वो कॉमेडी और सेकंड हाफ जो वो पूरा इमोशनल। तो फिल्म की कहानी यही है कि ये लोग किस तरीके से इंग्लिश सीखने की कोशिश करते हैं और किस तरीके से फॉरेन जाने के लिए भी ये कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे वो लोग लीगल तरीके से तो नहीं जा सकते, तो इलीगल तरीके से वो जाने की पूरी कोशिश करते हैं और उनके साथ आगे क्या-क्या इंसिडेंट्स होते हैं वो आपको फिल्म के थिएटर में ही देखना होगा। अब यहाँ पे बात करें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे शाहरुख खान का परफॉर्मेंस काफी लाजवाब है, दमदार है। तापसी पन्नू का भी परफॉर्मेंस यहाँ पे अच्छा लगा, लेकिन अगर हाईलाइटेड परफॉर्मेंस अगर किसी का था तो वो है vicky kaushal का। तो भाई वो बंदा जो है वो अपने कैरेक्टर को पूरी तरह से खा जाता है। जिस तरीके से उसने परफॉर्मेंस दिया है, जिस तरीके से उसका एक पंजाबी बात करने का लहजा है, भाई यहाँ पे तो शाहरुख खान के एक्टिंग से ज्यादा मुझे vicky kaushal की एक्टिंग अच्छी लगी।
और नो डाउट कि विकी कौशल एक बेस्ट एक्टर है। जब भी वो स्क्रीन पर दिखता है, मुझे काफी अच्छा लगता है उसकी एक्टिंग, उतनी उसकी परफॉर्मेंस देखने के लिए, जो कि काफी रियल लगती है। तो यहाँ पे विकी कौशल का ही कैरेक्टर ऐसा है जिससे हम पूरी तरह से जुड़ जाते हैं और वही कैरेक्टर हमें आगे जाकर कॉमेडी से इमोशनल की ओर ले जाता है। जैसा कि मैंने कहा कि यह फिल्म जो वो कॉमेडी और इमोशनल दोनों को साथ लेकर चलती है, तो कहीं पे आपको हंसी आएगी तो कहीं पे अचानक से आप इमोशनल हो जाओगे। तो यहाँ पे dunki फिल्म जो वो वैसे तो सब लोगों के लिए, लेकिन जिन लोगों को 2023 में एक्शन फिल्में देखने का शौक चढ़ गया है उनके लिए ये फिल्म शायद उन्हें ये फिल्म पसंद नहीं आएगी। पर जो एक अच्छी कहानी देखना चाहते हैं, जो अपने फैमिली के साथ अगर टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, तो dunki फिल्म उनके लिए एक बेस्ट एग्जाम्पल है। और यहाँ पे ये चीज नहीं भूलनी चाहिए कि इस फिल्म के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी है, तो फिल्म की कहानी या फिर फिल्म के प्रेजेंटेशन के साथ गलती होना थोड़ा सा मुश्किल है। बात करें फिल्म में एक्शन की, तो 2023 में जिस तरीके से फिल्में आई और उनमें जो एक्शन दिखाया गया वैसा एक्शन आपको यहाँ पे देखने नहीं मिलेगा, यानी कि कोई हीरोइज्म आपको यहाँ पे देखने नहीं मिलेगा, भले ही शाहरुख खान हो, जितना कि कहानी के लिए जरूरी है और वो उतना ही सही है। तो देखिए dunki फिल्म जो वो कहानी के मामले में एक बेहतरीन फिल्म है जिसे बहुत ही अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया गया है। लेकिन अगर किसी को एक्शन पैड या फिर मास फिल्में पसंद है तो शायद उसे ये फिल्म बोरिंग लग सकती है। और जो सच में कोई फिल्म का चाहता है, जिसे फिल्म की कहानी ज्यादा इंपॉर्टेंट लगती है, उसे ये फिल्म जो वो मास्टरपीस लगेगी। तो नो डाउट कि dunki फिल्म जो वो एक बेस्ट एग्जाम्पल, एक बेस्ट मूवी है। अब जैसे कि शाहरुख खान ने 2023 की हजार करोड़ की शुरुआत की थी, अब यह dunki क्लोजिंग रिकॉर्ड्स क्रिएट करेगी। तो दोस्तों फिल्म का जो वो पूरा रिव्यू भी मैं आपको दे दूंगा, जो कि कल उसका पूरा रिव्यू आएगा। तो दोस्तों आपका क्या प्लान है, आप कब जा रहे हो dunki फिल्म देखने के लिए, या फिर आप सालार का वेट कर रहे हो, या आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।